Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 9 है। और जैसा कि हमने पिछले वीडियो में एक एक्सरसाइज दी थी आपको, एक्सरसाइज 2, जिसमें हमने बताया था कि हर क्वेश्चन से आपको debit, credit, ledger, under and voucher ये पांच चीज़ें निकालनी है। तो अगर आपने वो एक्सरसाइज कंप्लीट की है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं कंप्लीट की है या करने की कोशिश ही नहीं की है तो ये फिर बहुत गलत बात है। और अगर आपने कोशिश की है और अगर नहीं हो पाई है तो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर इस वीडियो में हम उस एक्सरसाइज को जो है सॉल्व करवाएंगे और आपको समझाएंगे यहाँ पर डिटेल में कि Debit के Ledger Under Voucher कैसे निकाले जाते हैं। ठीक है, तो चलिए Debit के Ledger Under Voucher निकालने के जो रूल हैं वो हम पहले ही पढ़ चुके हैं पिछले वीडियोस में। तो यहाँ पर ये जो एक्सरसाइज है यहाँ पर हमने इसको अलग से सॉल्व किया है। अगर आप चाहें तो इसको यहाँ पर नोट कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जैसा कि पहला क्वेश्चन है, Mister Verma started a universal business solution by beginning in cash of 3 lakh, यानी कि 3 लाख रुपए से उन्होंने एक बिजनेस स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें क्वेश्चन से क्या करना होता है, अकाउंट निकालना होता है। देखिए यहाँ पर हमने आंसर जो है लिख रखा है, लेकिन आप इस पर ध्यान मत दें, ये बस हम हमने जो है नोट करने के लिए लिखा है। बाकी यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर हम बता रहे हैं साइड में। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हमें क्या करना है, अकाउंट निकालने हैं। तो इस क्वेश्चन से अकाउंट निकालेंगे तो सबसे पहले तो आपका एक अकाउंट निकल जाएगा कैश का। क्लियर है, यहाँ पर एक अकाउंट आपका निकलेगा कैश का, कितना, 3 लाख रुपए। क्लियर हो गया, क्योंकि 3 लाख से बिजनेस में मतलब बिजनेस स्टार्ट हो रहा है तो पैसा जो है यानी कैश जो है वो आ रहा है बिजनेस में। ठीक है, दूसरा यहाँ पर अकाउंट निकलेगा। देखिए हमने बताया था कि जब भी कोई बिजनेस स्टार्ट करता है तो जो बिजनेस का ऑनर होता है उसको हम एंट्री में शामिल करते हैं, यानी कि यहाँ पर हो जाएंगे मिस्टर वर्मा। अब मिस्टर वर्मा यहाँ पर बिजनेस का ऑनर कोई भी हो सकता है, उसका नाम आ जाएगा। क्लियर है, तो यहाँ पर ये 3 लाख हो गया। अब इसमें Debit Credit कौन होगा, तो देखिए कैश जो है वो बिजनेस के पास आ रहा है, आने वाला है, इसलिए Debit हो जाएगा। ध्यान रखना। वैसे यहाँ पर हमने क्या बताया था कि बिजनेस जो है ये अलग चीज़ है और जो बिजनेस के ऑनर हैं ये अलग हैं, दोनों अलग अलग हैं। अगर हम देखें तो एक तरीके से देखें तो मिस्टर वर्मा के पास से पैसा जा रहा है। मिस्टर वर्मा अब बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो मिस्टर वर्मा के पास से कैश जाएगा कि नहीं जाएगा, बिल्कुल जाएगा। तो अगर हम मिस्टर वर्मा को ध्यान में रखते हुए एंट्री करेंगे तो गलत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि मिस्टर वर्मा के पास कैश जो है वो जा रहा है, तो हम उसके हिसाब से तो कैश Credit करेंगे। तो अगर कैश Credit करेंगे तो ये गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हम बिजनेस को ध्यान में रखते हुए एंट्री करते हैं। इस बात का आपको अच्छे से ध्यान रखना है। ठीक है, यानी कि बिजनेस के पास पैसा आ रहा है इसलिए कैश Debit होगा। क्लियर है। बाकी मिस्टर वर्मा जो है ये Credit होंगे क्योंकि ये पैसा दे रहे हैं। ठीक है, मिस्टर वर्मा Credit हो जाएंगे और कैश आपका क्या हो जाएगा, Debit हो जाएगा 3 लाख रुपए से। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ आपकी जो है क्लियर हो गई होगी, debit cash and credit mister Verma या जो भी बिजनेस में पैसा लगा रहा है। ठीक है, अब इसमें एक चीज़ और है, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि Debit पहले लिखें या फिर Credit पहले लिखें। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आपको बता दें, वैसे हम Debit पहले लिखें या Credit पहले लिखें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन इसका एक सही रूल होता है। सही रूल क्या होता है, तो जैसा कि हमने Voucher पढ़े हैं, हमने Voucher पढ़े, एक कंट्रा होता है, एक आपका पेमेंट होता है और दूसरा और तीसरा होता है रिसिप्ट Voucher और चौथा होता है जर्नल Voucher, और इसके अलावा और भी कई सारे Voucher हैं। फिलहाल अभी यहाँ पर हम चार Voucher पर ध्यान देते हैं। तो कंट्रा Voucher जो होता है इसमें आपका Credit पहले होता है और फिर आपका Debit होता है। क्लियर है? मतलब ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, छोटी सी चीज़ है। अगर आप उल्टा सीधा भी कर देते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं। जब आप tally prime में एंट्री करेंगे तो वहाँ पर कंट्रा Voucher में आपको Credit जो है वो पहले डालना होता है, फिर उसके बाद Debit. ठीक है, पेमेंट Voucher की बात करें तो पेमेंट में Debit पहले और Credit बाद में होता है। रिसिप्ट Voucher की बात करें तो रिसिप्ट में फिर से Credit पहले और Debit बाद में होता है, और जर्नल में Debit पहले एंड Credit बाद में होता है। सिंपल सी बात है, यानी कि कंट्रा और रिसिप्ट ये दो Voucher में Credit होता है पहले और पेमेंट एंड जर्नल Voucher में Debit होता है पहले। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर हमारा जो क्वेश्चन है अगर इसमें रिसिप्ट Voucher लगने वाला है तो इसमें हम Credit को पहले लिख लेंगे। ठीक है, ऐसे कर सकते हैं, या अगर हम बाई चांस Debit को पहले लिख लेंगे तो बहुत ज़्यादा गलत नहीं होगा। बस ये है कि जब एंट्री करने जाओगे तो वहाँ पर Voucher जब आप सेट करोगे tally prime सॉफ्टवेयर में तो Credit पहले मांगेगा, तो आपने Debit पहले लिखा हो या Credit पहले लिखा हो कोई दिक्कत नहीं। अगर आपने मान लेते हैं इस तरह से लिखा है तो कोई दिक्कत नहीं, Credit वाले को Credit में डाल दो, Debit वाले को बाद में Debit में डाल दो। ठीक है, क्लियर हो गया। तो आई थिंक ये कंफ्यूजन क्लियर हो गई होगी कि Debit पहले रखें या फिर Credit. ठीक है, आप अगर Voucher को ध्यान में रखते हुए कर लेते हैं तो अच्छी बात है, नहीं करते हैं तब भी कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। क्लियर है। तो यहाँ पर इसमें हमने बताया Debit क्या होंगे, कैश हो जाएगा, और Credit क्या होगा, मिस्टर वर्मा। Ledger किसका बनेगा पता है, मिस्टर वर्मा का बन जाएगा। और ये Under किसके जाएंगे, आपके कैपिटल अकाउंट के जाएंगे, क्योंकि मिस्टर वर्मा बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं और जो बिजनेस का ऑनर होता है वो हमेशा कैपिटल अकाउंट के अंतर्गत जाता है, उसका खाता कैपिटल अकाउंट में खोला जाएगा। और Voucher कौन सा हो जाएगा, रिसिप्ट Voucher होगा, क्योंकि बिजनेस को जो पैसा है वो प्राप्त हो रहा है, रिसीव हो रहा है, इसलिए Voucher रिसिप्ट हो जाएगा। क्लियर है। तो यहाँ पर हमने ये क्वेश्चन पूरा कंप्लीट करवा दिया। क्लियर है। बाकी रही बात प्रैक्टिकल की, तो वो तो हम जस्ट इसके अगले वीडियो में इसी एक्सरसाइज के जो क्वेश्चन है इनको tally prime सॉफ्टवेयर में प्रैक्टिकली करना देखेंगे, कंपनी वगैरह बनाने के बाद में सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ पर mister Verma purchase a computer. Mister Verma ने क्या किया, एक कंप्यूटर खरीदा है इन कैश, यानी कि नगद खरीदा। तो यहाँ पर सबसे पहले अकाउंट निकालेंगे। अगर इसको हम एक्चुअल में देखें कि मिस्टर वर्मा हम खुद हैं और हमने अपने बिजनेस के लिए कंप्यूटर खरीदा है, तो एक्चुअल में वहाँ पर वास्तव में क्या हुआ कि बिजनेस में कंप्यूटर तो आया और कैश बिजनेस से चला गया। मतलब दो ही चीज़ें एक्चुअल में हुई हैं, बाकी तो सब कहने की बातें हैं, लेकिन कंप्यूटर और कैश ये दो ऐसे अकाउंट हैं जो यहाँ पर इन पर इफेक्ट पड़ा। ठीक है, तो जो कंप्यूटर है ये बिजनेस में आ रहा है इसलिए Debit होगा, और कंप्यूटर एक वस्तु है इसलिए ये रियल अकाउंट है, और रियल अकाउंट का रूल कहता है कि भाई आने वाले को Debit कर दो। क्लियर है। कैश की बात करें तो ये भी रियल अकाउंट है, लेकिन रियल अकाउंट का ही रूल कहता है कि जाने वाले को Credit कर दो, तो यहाँ पर पता चल गया Credit में कैश हो जाएगा। Ledger किसका बनेगा पता है, Ledger उसी का बनता है जो Debit या Credit में होता है, जो Debit या Credit में है उसी का Ledger बनेगा। Ledger दोनों के बन सकते हैं या दोनों में से किसी एक का बन सकता है या फिर दोनों के नहीं बन सकते हैं। पता है ना आपको कि हमने बताया था कि Ledger डुप्लीकेट नहीं करना है। कंप्यूटर पहली बार आ रहा है इसलिए कंप्यूटर का Ledger बनेगा, और कैश का Ledger कंप्यूटर में यानी कि tally prime में पहले से ही बना होता है, प्री डिफाइंड Ledger होता है, इसलिए हमें कैश का Ledger बनाने की जरूरत नहीं होती है। कैश का Ledger किसके अंडर बना होता है? Cash in hand secondary group के अंदर, पता है ना। और कंप्यूटर को हम किस में रखेंगे जब Ledger बनाएंगे, आपको पता चल गया होगा, फिक्स्ड असेट्स, क्योंकि ये एक संपत्ति है हमारे बिजनेस को चलाने के लिए, ठीक है। ध्यान रखना, कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो कंप्यूटर है यहाँ पर ये परचेज किया गया है तो इसमें हम यहाँ पर Voucher जो है वो परचेज लगाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि यहाँ पर पेमेंट Voucher लगेगा क्योंकि हम भुगतान कर रहे हैं, ठीक है। हम ऐसा कोई सामान, ऐसा कोई माल खरीदते हैं, गुड्स जिसको हम बोलते हैं, गुड्स आइटम खरीदते हैं जिसे हमें बेचना है, उस एंट्री को हम परचेज Voucher में करते हैं, ठीक है। यहाँ पर कंप्यूटर, स्टेशनरी, एसी जो हम अपने बिजनेस को चलाने के लिए सामान खरीद रहे हैं उसको हम बोलेंगे परचेज करना, लेकिन उसकी एंट्री हम परचेज Voucher में नहीं करेंगे, ठीक है। ध्यान रखना इस बात का, क्लियर है। तो यहाँ पर ये एंट्री भी आपकी जो है क्लियर होगी। Voucher पेमेंट यहाँ पर इसलिए रहेगा क्योंकि नगद हम पेमेंट कर रहे हैं, भुगतान कर रहे हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर हम उधार खरीद रहे होते तो ये एंट्री जनरल Voucher में जाती। आगे बढ़ते हैं question number three. Question number three में mister Verma purchase an office table and office chair, ठीक है, और इन कैश यानी कि पेमेंट उन्होंने इन कैश नगद कर दिया, क्लियर है। तो यहाँ पर आपको पता है कि दो बार Debit होगा, एक ऑफिस टेबल Debit हो जाएगा पैंतीस सौ रुपये से, दूसरा ऑफिस चेयर हो जाएगा चार हज़ार रुपये से, ठीक है। और यहाँ पर कैश आपका हो जाएगा सात हज़ार पाँच सौ रुपये से Credit, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोनों चीज़ें हमने एक साथ खरीदी तो पेमेंट भी हम एक साथ करेंगे, तो एक साथ खरीदी लेकिन उनको हम अलग अलग रखेंगे ताकि पता चले हमें हमेशा कि जो है ऑफिस टेबल कितने का था और ऑफिस चेयर कितने का था। अगर हम चाहें तो इस एंट्री को दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। कैसे? जैसे मान लेते हैं कि मिस्टर वर्मा ने एक साथ कई सारे आइटम खरीदे, ऑफिस टेबल भी खरीदी, ऑफिस चेयर भी खरीदी और गेस्ट के लिए भी ऑफिस चेयर खरीदी, फर्नीचर भी अपने शॉप में जो भी लगवाना था लगवाया, काउंटर हो गया, मतलब कई सारे फर्नीचर से रिलेटेड उन्होंने सामान जो है वो परचेज किए हैं। तो हम अगर चाहें तो जितने सामान खरीदे हैं चार पाँच आइटम, वो चार पाँच बार हम उनको Debit कर सकते हैं, समझ आ रही ना बात। लेकिन अगर हम ऐसा नहीं करना चाहते तो हम एक काम ये कर सकते हैं, सीधे सीधे इसको हम बोल देंगे फर्नीचर एंड फैक्चर, ठीक है। फर्नीचर एंड फैक्चर मतलब पूरा एक बना देंगे Ledger, और जितने का टोटल सामान खरीदा है बीस पच्चीस हज़ार रुपये का, वो पूरा एक साथ एक एंट्री में कर देंगे और कैश कर देंगे Credit में और फर्नीचर एंड फैक्चर कर देंगे Debit में। हम इस तरह से भी कर सकते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा कि फर्नीचर एंड फैक्चर में कौन कौन से आइटम खरीदे गए एग्जैक्टली हमें नहीं पता चलेगा। क्यों? क्योंकि हमने एक साथ पूरा लिख दिया, क्लियर है। लेकिन अगर अलग अलग लिखेंगे तो हमें पता रहेगा कि हाँ हमने अलग अलग इतने आइटम खरीदे हैं। जो बड़ी कंपनियां होती हैं जिसमें फर्नीचर बहुत ही ज़्यादा लगता है, लाखों में लगता है, और जो आइटम्स होते हैं वो मतलब 20 से 25 टाइप के अलग अलग आइटम होते हैं, तो वो लोग सीधे फर्नीचर एंड फैक्चर की एंट्री करते हैं। वो 25-30 बार जो है अकाउंट नहीं खोलते हर एक चीज़ का, ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो यहाँ पर यह भी समझ आ गया होगा। तो दोनों के Ledger बनेंगे और दोनों Under किसके जाएंगे, ऑल Under फिक्स्ड असेट, क्योंकि दोनों ही स्थायी संपत्तियां हैं। Voucher पेमेंट होगा। सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो रही होंगी। और अगर नहीं समझ आ रहा है तो इसका सीधा सा मतलब है कि आपने Debit और Credit वाले रूल अच्छे से नहीं पढ़े हैं, नहीं समझे हैं, प्रैक्टिस नहीं की है। और अगर Ledger के लिए, Ledger तो समझ आ रहा होगा क्योंकि Ledger के लिए कोई बहुत बड़ा रूल नहीं है, जो Debit या Credit में है उसी का Ledger बनना है, ठीक है। अगर Ledger पहले नहीं बना है तो Ledger बनना है, और अगर पहले से बन चुका है तो Ledger नहीं बनना है। क्लियर है। और रही बात Under की, तो Under जानने के लिए हमने बताया जैसा कि 28 जो आपके ग्रुप हैं जिसमें 15 प्राइमरी एंड 13 सेकेंडरी हैं, ये जब आपके अच्छे से क्लियर हो जाएंगे तो यहाँ पर Under आप जो है फटाफट निकाल लेंगे, ठीक है। फिलहाल अभी अगर आप बिगिनर हैं तो जाहिर सी बात है कि दिक्कत हो रही होगी, तो इसका सोल्यूशन ये है कि जब भी यहाँ पर आप Debit Credit निकालने के बाद Ledger निकालें तो पहले तो आप खुद देखें कि office table and office chair है क्या एक्चुअली, ठीक है। तो office table and office chair क्या है, आपकी संपत्ति है कि नहीं है। तो संपत्ति है तो उसके लिए किस टाइप का ग्रुप होगा वो वहाँ पर आप हर क्वेश्चन पर जो है बार बार ग्रुप पढ़ें, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और पता चल जाएगा कि हाँ वहाँ पर कौन सा ग्रुप होने वाला है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ये क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पर क्वेश्चंस को आप रटने की कोशिश बिल्कुल ना करें, और हम जो है रटा भी नहीं रहे हैं क्योंकि इसीलिए हमने बेसिक कॉन्सेप्ट सारे पहले ही कंप्लीट कर दिए हैं, फिर यहाँ पर एक्सरसाइज आपको हम करवा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। Question number four, Mister Verma opened a bank account in HDFC bank by deposit cash fifty thousand, ठीक है। पचास हज़ार रुपये इन्होंने क्या किया है, एचडीएफसी बैंक में जमा किया है। यहाँ पर अकाउंट खोलने की बात उससे हमें नहीं मतलब है, ठीक है। अकाउंट खोलने में क्या कागजी कार्रवाई हुई, कितना टाइम लगा, उससे नहीं मतलब, हमें यहाँ पर एक्चुअल में एंट्री से मतलब है कि एक्चुअली में कितना लेन देन यानी ट्रांजेक्शन क्या हुआ, ठीक है। यहाँ पर अगर क्वेश्चन इस तरह से होता कि Mister Verma opened a bank account in HDFC bank, केवल इतना क्वेश्चन होता, उन्होंने पैसा नहीं जमा किया होता तो हम इसकी एंट्री करते भी नहीं। सिर्फ खाता खोला है तो यहाँ पर इसकी एंट्री नहीं होगी क्योंकि कोई ट्रांजैक्शन ही नहीं हुआ, सिर्फ बातचीत हुई, हम इसको ऐसे समझ सकते हैं। क्लियर है ना। इसको आप इस तरीके से भी समझ मतलब इसको समझ सकते हैं, जैसे आपके बिजनेस में एक कस्टमर आया, आपके पास एक कस्टमर आया, कस्टमर ने कहा कि आपकी सर्विस हमें बहुत अच्छी लगती है और हम आपसे सर्विस जो है लेंगे, बस ये इतनी बात करने के बाद वो चला गया, कोई एडवांस नहीं दिया, कोई बात नहीं हुई, कोई ट्रांजेक्शन नहीं हुआ, तो यहाँ पर उसकी एंट्री जो है वो हम नहीं करते हैं, ठीक है। हम एंट्री तभी करते हैं जब एक्चुअल में कोई ट्रांजेक्शन होता है। क्लियर है। तो फिलहाल तो यहाँ पर ट्रांजेक्शन हुआ, पचास हज़ार रुपये बैंक में जमा किया गया, तो आपको पता है कि बिजनेस से जो है कैश जाएगा इसलिए Credit हो जाएगा और Debit आपका हो जाएगा एचडीएफसी बैंक, ठीक है। क्योंकि बैंक जो है ये पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल अकाउंट का रूल कहता है कि पाने वाले को Debit करो, एचडीएफसी बैंक आपकी क्या हो जाएगी, Debit हो जाएगी। और Ledger एचडीएफसी बैंक का Under जाएगा बैंक अकाउंट के, हमने बताया था बैंक अकाउंट एक सेकेंडरी ग्रुप है और सभी प्रकार के बैंक जो है, चाहे वो एसबीआई बैंक हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, पंजाब नेशनल हो, कोई भी बैंक हो, वो बैंक अकाउंट के ही अंदर रहेगी। और Voucher यहाँ पर कंट्रा होगा क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, ट्रांसफर एंट्री है, यहाँ पर कैश से बैंक में पैसा ट्रांसफर हो रहा है, तो Voucher कौन सा हो जाएगा, कंट्रा हो जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन नहीं। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में Mister Verma purchase a stationery item in cash two thousand, यानी कि इन्होंने दो हज़ार रुपये नगद दे करके एक स्टेशनरी आइटम खरीदा है। एक स्टेशनरी नहीं बल्कि कई सारे स्टेशनरी आइटम खरीदे हैं, लेकिन उन सभी को इन्होंने स्टेशनरी आइटम बोल दिया पूरा एक साथ, ठीक है। अब स्टेशनरी आइटम में इसमें कॉपी, रजिस्टर, पेन और जो भी उस मतलब इसमें लगा होगा वो सारा कुछ इन्होंने लिया है पूरा, ठीक है, स्टेपलर वगैरह। लेकिन फाइनली यहाँ पर स्टेशनरी आइटम है तो इसलिए हम इसको खर्चे में डालेंगे और स्टेशनरी एक्सपेंसेस हमारा Debit होगा। क्यों? क्योंकि ये नॉमिनल अकाउंट है। नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है कि जितने भी खर्चे हैं वो सब Debit करो। तो यहाँ पर जितने भी खर्चे होते हैं वो Debit होते हैं, हमेशा ध्यान रखना। पता कैसे चलेगा कि ये खर्चा है? तो जाहिर सी बात है कि हमने बिजनेस को चलाने के लिए ये आइटम खरीदा है और ये आइटम जो है शॉर्ट टर्म के लिए है, मतलब ये एक से दो महीने में खत्म हो जाएगा स्टेशनरी का जो भी हमने सामान खरीदा है। तो इसलिए हम इसको क्या करेंगे, इसको हम खर्चे में डालेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पर स्टेशनरी Debit हो गया और Credit में आपका हो जाएगा कैश, क्योंकि यहाँ पर कैश जाने वाला है। Ledger स्टेशनरी एक्सपेंसेस का बनेगा क्योंकि पहली बार आ रहा है और Under जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस की। Voucher पेमेंट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर हम भुगतान करेंगे। क्लियर है? Under इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के क्यों जाएगा? तो हमने बताया था कि Under इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जितने भी इनडायरेक्टली खर्चे होते हैं वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाते हैं। बाकी इसके अलावा एक दूसरा होता है डायरेक्ट एक्सपेंसेस, तो हमने उसको भी explain किया था कि डायरेक्ट एक्सपेंसेज कब यूज करते हैं। ठीक है, चलिए, अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो फिर आपको जो है यहाँ पर चीज़ें समझने में दिक्कत होगी अगर आप बिगिनर हैं तो। ठीक है, अगर आप बिगिनर हैं तो वीडियो स्टेप बाय स्टेप देखें। Question number six, mister Verma purchase a mobile phone five thousand from Raj Telecom on credit. यानी मिस्टर वर्मा ने एक मोबाइल फ़ोन खरीदा है पाँच हज़ार का, किससे? राज टेलीकॉम से, ऑन Credit यानी कि उधार खरीदा है। तो यहाँ पर थोड़ी देर के मान लें कि आप मिस्टर वर्मा हैं और आपने अपने बिजनेस के लिए पाँच हज़ार का एक मोबाइल फ़ोन खरीदा है राज टेलीकॉम से, वो भी उधार। तो यहाँ पर एक्चुअल में क्या हुआ कि आपका जो मोबाइल फ़ोन है ये बिजनेस में आया है, इसलिए आने वाला Debit हो गया। और यहाँ पर आपने कैश या चेक ऐसा तो कुछ दिया नहीं क्योंकि उधार खरीदा है, तो राज टेलीकॉम यहाँ पर जो है Credit हो जाएंगे क्योंकि राज टेलीकॉम फिर यहाँ पर दे रहे हैं। अगर आप यहाँ पर मान लेते हैं कि आप पाँच हज़ार का मोबाइल फ़ोन राज टेलीकॉम के शॉप से ही खरीदेंगे, लेकिन अगर नगद खरीदते हैं कैश में तब भी तो देने वाले राज टेलीकॉम ही हैं। अगर आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा है कि अगर पाँच हज़ार का फ़ोन हमने नगद खरीदा है कैश में तब भी तो राज टेलीकॉम ही फ़ोन देने वाले हैं, तो उनकी एंट्री फिर वो Credit में क्यों नहीं आएंगे? वो इसलिए नहीं आएंगे क्योंकि अगर हम मोबाइल फ़ोन नगद खरीदेंगे तो हमें राज टेलीकॉम से कोई मतलब ही नहीं है। ठीक है, क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पर राज टेलीकॉम को एंट्री में शामिल इसलिए नहीं करना क्योंकि उनसे कोई मतलब नहीं है। हमें अगर देखा जाए लॉजिकली, बाकी वो हमारे फ्रेंड हैं, मिलना जुलना रहता है वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर अगर हम लॉजिकली देखें तो यहाँ पर इनसे हमें कोई मतलब नहीं है एंट्री में। ठीक है, इसलिए यहाँ पर ये राज टेलीकॉम Credit नहीं होंगे। अगर हम नगद रखेंगे कैश तो यहाँ पर Credit में आपका कैश हो जाएगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पर उधार है इसलिए इनसे मतलब है, इनका अकाउंट में हमें पाँच हज़ार रुपये डालने होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर Debit मोबाइल फ़ोन हो गया और Credit कर देंगे राज टेलीकॉम को क्योंकि पर्सनल अकाउंट है और देने वाला Credit होता है। Ledger किसका बनेगा आपको पता चल गया होगा, दोनों के बनेंगे क्योंकि दोनों ही पहली बार आ रहे हैं। तो mobile phone and Raj Telecom दोनों के Ledger बनेंगे। मोबाइल फ़ोन एक फिक्स्ड असेट यानी स्थायी संपत्ति है, इसलिए यहाँ पर ये फिक्स्ड असेट्स में जाएगा। और जो राज टेलीकॉम है ये उधार दे रहे हैं, तो हमने बताया था कि जब कोई हमें उधार देता है यानी कि जब हम किसी से उधार लेते हैं, एक ही बात है ना, हमें कोई उधार दे या हम किसी से उधार लें, बात तो एक ही है। तो यहाँ पर ये किस में जाएगा, सन्ड्री क्रेडिटर में जाएगा। ठीक है, सन्ड्री क्रेडिटर क्या होते हैं? सन्ड्री क्रेडिटर जिनसे हम माल या किसी भी तरह का कोई भी चीज़ उधार लेते हैं। क्लियर है? सन्ड्री क्रेडिटर जो कि एक सेकेंडरी ग्रुप है, तो यहाँ पर ये क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर एक चीज़ और है, देखिए।
अगर मिस्टर वर्मा अपने पर्सनल यूज के लिए मोबाइल फ़ोन खरीदेंगे तो उसकी एंट्री ही हम टैली में नहीं करेंगे। ध्यान रखना, मिस्टर वर्मा अगर अपने पर्सनल यूज के लिए मोबाइल फ़ोन खरीदते, भले ही वो उधार खरीदते नगद खरीदे, लेकिन उसकी एंट्री हम tally prime यानी अपने मतलब अकाउंटिंग में नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि वो निजी अपने पर्सनल लाइफ में क्या करते हैं उससे हमें नहीं मतलब है, ठीक है, हमें सिर्फ बिजनेस से मतलब है। तो ये जो मोबाइल फ़ोन मिस्टर वर्मा ने खरीदा है ये बिजनेस के लिए खरीदा है, मतलब ऑफिस में रखने के लिए खरीदा हो या कैसे भी, कुल मिला के ये बिजनेस में रखेंगे, ठीक है, ये बिजनेस का फ़ोन है। क्लियर है? चलिए समझ आ गया होगा। Voucher जर्नल होगा, क्योंकि जर्नल इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है कि हम उधार ले रहे हैं, तो हमने बताया था कि उधार लें या फिर उधार दें वो एंट्री जर्नल Voucher में जाएगी, ठीक है। इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि जिस एंट्री में कैश या फिर बैंक नहीं होती है उसमें हम जर्नल Voucher का इस्तेमाल करते हैं। कैश या फिर बैंक नहीं होती है, इसका क्या मतलब है? तो देखिए यहाँ पर ना ही डेबिट साइड में और ना ही Credit साइड में ना ही कैश आया है और ना ही बैंक आया है। तो अगर कैश ना आया ना बैंक आया, इसका मतलब है सीधी सी बात है कि एंट्री उधार हुई है, ठीक है। अगर कैश या फिर बैंक किसी एक साइड में आता तब क्या होता? तो जैसे मान लेते हैं कि अगर डेबिट में कैश आता तो डेबिट में कैश क्या मतलब क्या होता है? डेबिट में कैश का मतलब पैसा आ रहा है, Voucher क्या हो जाएगा? रिसिप्ट। और अगर Credit में कैश हुआ तो Credit में कैश का मतलब क्या है कि पैसा जा रहा है, तो Voucher कौन सा हो गया? पेमेंट, तो आपको पता है। लेकिन अगर डेबिट या Credit में कैश और बैंक कुछ भी नहीं है तो इसका मतलब है कि वो एंट्री जो है वो उधार हो रही होगी, यानी कि जर्नल Voucher. और अगर डेबिट और Credit दोनों साइड में, एक साइड में मान लेते हैं कैश और एक साइड में है HDFC बैंक या कोई भी बैंक, ठीक है, एच डी यहाँ पर डी है, तो HDFC बैंक और एक साइड में कैश है, या फिर इस तरह से डेबिट में HDFC बैंक है और Credit में कैश है, तो इन दोनों का मतलब क्या हुआ? देखिए इस इस एंट्री का मतलब यह हुआ कि डेबिट में कैश है यानी कि बिजनेस में पैसा आ रहा है और Credit में बैंक यानी पैसा बैंक दे रही है। इस एंट्री का मतलब है कि हम बैंक से पैसा विड्रॉ कर रहे हैं। इस एंट्री का मतलब क्या हुआ? बैंक से पैसा विड्रॉ कर रहे हैं। और यहाँ पर डेबिट में HDFC बैंक है और Credit में कैश है, इस एंट्री का मतलब हुआ कि पैसा हम बैंक में डिपॉजिट कर रहे हैं, यानी पैसा हम बैंक में क्या कर रहे हैं? जमा कर रहे हैं। इस एंट्री का मतलब यही तो हुआ, तभी तो कैश जाएगा और बैंक में पैसा जमा होगा, डेबिट HDFC बैंक। तो इन दोनों एंट्री में पता है आपको क्या होगा? कंट्रा Voucher लगेगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों ही एंट्री में ट्रांसफर हो रहा है, चाहे हम विड्रॉ करें या डिपॉजिट करें, Voucher कौन सा होगा? कंट्रा होगा। क्लियर है? ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर Voucher जनरल क्यों होगा आपको पता चल गया होगा, क्योंकि ये एंट्री उधार है और ये हम जनरल Voucher पर करेंगे। Question number seven, mister Verma withdraw ten thousand from HDFC bank, यानी कि मिस्टर वर्मा ने दस हज़ार रुपये बैंक से विड्रॉ किए हैं, यानी कि निकाले हैं। तो जाहिर सी बात है कि बैंक पैसा देगी, इसलिए Credit में HDFC बैंक हो जाएगी, पर्सनल अकाउंट है, और डेबिट में यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? कैश हो जाएगा, क्योंकि बिजनेस में दस हज़ार रुपये आएगा। Voucher कंट्रा होगा, जस्ट अभी हमने बताया पैसा यहाँ पर क्या हो रहा है? विड्रॉ हो रहा है, बैंक से निकाल रहे हैं, इसलिए Voucher कंट्रा हो जाएगा। Ledger Under नहीं होंगे, क्यों नहीं होंगे? क्योंकि HDFC बैंक का Ledger हम देखिए ऊपर बना चुके हैं, जब हमने पैसा जमा किया था तब बनाया था। अब हम कभी भी बैंक में पैसा जमा करेंगे या निकालेंगे तो हमें बैंक का Ledger नहीं बनाना पड़ेगा, ठीक है।
फिर आगे बढ़ते हैं, question number eight, mister Verma paid cash five thousand to Raj telecom. Mister Verma ने क्या किया, यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये राज टेलीकॉम को पे कर दिया। तो पे कर दिया यानी राज टेलीकॉम पर्सनल अकाउंट है, व्यक्ति हैं या मतलब कोई संस्था हो सकती है, तो ये पाने वाले हैं इसलिए Debit हो गए, और कैश जो है वो जाने वाला है इसलिए Credit हो गया। Voucher यहाँ पर आपका पेमेंट हो जाएगा। कोई कन्फ्यूजन? कोई कन्फ्यूजन नहीं, क्योंकि पेमेंट इसलिए क्योंकि यहाँ पर हम भुगतान कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं, और अगर कोई दिक्कत हो रही है तो आप जो है वीडियो नंबर और क्वेश्चन नंबर इस तरह से टारगेट करके आप कमेंट कर सकते हैं, जिससे हमें पता चले कि एग्जैक्टली आपको प्रॉब्लम कहाँ पर हो रही है, ठीक है। तो जब भी आप कमेंट किया करें तो ध्यान रखा करें, कमेंट इस तरह से होनी चाहिए कि हमें जो है पढ़ते ही पता चल जाए कि आप कहाँ पर जो है फंस रहे हैं। ऐसे नहीं कि सर यहाँ पर ये गलत आ रहा है तो ये गलत आ रहा है, तो हम फिर हमें जो है पूरा वीडियो देखना पड़ता है कि कहाँ पर ये चीज़ है। तो आप सीधे इस तरह से भी लिख सकते हैं, जहाँ पर दिक्कत हो रही है वीडियो में आप लेक्चर नंबर और साथ में उसके आ, कितने मिनट पर, यानी कि मान लेते हैं 10 मिनट 50 सेकंड पर कोई दिक्कत हो रही है तो 10 मिनट 50 सेकंड लिख सकते हैं या प्रॉब्लम का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, mister Verma received a bill. Mister Verma ने क्या किया, एक बिल प्राप्त किया, कितने का, पैंतालीस सौ रुपये का, from Sukun offset for printing office stationery. तो यहाँ पर देखिए खर्चा ही हो रहा है, लेकिन हमने जैसा कि बताया क्वेश्चन घुमा के है, हमने इसको जो है कई बार देखा है इस क्वेश्चन को पिछले एक्सरसाइज में एग्जाम्पल में, तो आपको ये पता होगा। फिलहाल यहाँ पर एक बार फिर से बता देते हैं ताकि आपका रिविजन भी हो जाए। तो यहाँ पर सुकून ऑफसेट से हमने क्या है, स्टेशनरी खरीदी है, तो सुकून ऑफसेट ने बाद में हमारे पास बिल भिजवाया है, इसीलिए मिस्टर वर्मा यानी हमने क्या किया, बिल रिसीव किया है पैंतालीस सौ का सुकून ऑफसेट से स्टेशनरी के लिए। तो सीधी सी बात है कि हमने क्या किया, स्टेशनरी जो है इनसे खरीदी है और देने वाले सुकून ऑफसेट है, क्योंकि हमने जो है इनको पेमेंट नहीं किया, इसीलिए तो इन्होंने बिल भेजा है। तो स्टेशनरी और सुकून ऑफसेट यहाँ पर दो अकाउंट निकलेंगे। स्टेशनरी Debit होगा क्योंकि ये खर्चा है, आपको हमने बताया था अभी जस्ट पीछे स्टेशनरी की एंट्री की थी, और Credit में यहाँ पर सुकून ऑफसेट होंगे। Credit में सुकून ऑफसेट क्यों होंगे, क्योंकि ये दे रहे हैं, देने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए debit stationery and credit Sukun offset. Ledger किसका बना, सुकून ऑफसेट का, क्योंकि स्टेशनरी का Ledger तो पहले ही बन चुका है, हमने जस्ट अभी बनाया था ना पहले, तो स्टेशनरी का Ledger बन चुका है, नहीं बनेगा। सुकून ऑफसेट पहली बार आ रहे हैं इसलिए सुकून ऑफसेट का Ledger बनेगा। Under जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर में। सन्ड्री क्रेडिटर में क्यों जाएंगे, क्योंकि ये भी क्या कर रहे हैं, उधार दे रहे हैं, तो अगर कोई भी उधार देगा तो वो सन्ड्री क्रेडिटर में ही जाएगा, उसका Under सन्ड्री क्रेडिटर। और Voucher यहाँ पर जर्नल ही होगा क्योंकि यहाँ पर भी एंट्री उधार है, यानी कि उधार हमने स्टेशनरी ली है, खरीदी है सुकून ऑफसेट से, ठीक है। क्लियर हो गया। क्वेश्चन यहाँ पर देखिए वही है लेकिन थोड़ा सा घुमा के है, तो इस तरह से भी क्वेश्चन हो सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं question number ten, mister Verma paid two thousand eight hundred by cheque toward office rent, यानी कि इन्होंने क्या किया, अट्ठाईस सौ रुपये जो है वो रेंट का पे किया है बाई चेक, यानी कि चेक दिया है, यानी कि बैंक से पैसा जो है वो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी एंट्री कैसे होगी, तो देखिए रेंट जो है ये एक प्रकार का खर्चा है, एक अकाउंट आपका निकल गया रेंट एक्सपेंसेस, एक हो गया। दूसरा अकाउंट यहाँ पर बाई चेक है, तो यानी चेक से पेमेंट हो रहा है। तो देखिए चेक को हम हमेशा बैंक लिखते हैं, क्या लिखते हैं, बैंक, और सिर्फ बैंक नहीं बल्कि आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है, जैसे एच डी एफ सी बैंक हमने माना तो H D F C bank, cheque को क्या लिखेंगे, H D F बैंक लिखेंगे। क्यों? क्योंकि चेक अगर हम किसी को देते हैं तो वो पैसा कौन देगा, बैंक ही तो देगी। और अगर मान लो हमें चेक मिलेगा किसी से, तो चेक अगर मिलेगा तो इसका मतलब वो पैसा बैंक अकाउंट में ही तो जमा होगा, बाद में हम बैंक से भले ही निकालें वो अलग बात है, लेकिन अगर चेक मिलेगा तो पहले वो पैसा आपके बैंक अकाउंट में ही क्या होगा, जमा हो जाएगा। और अगर हम किसी को चेक देंगे तो मतलब पैसा बैंक ही तो देगी, तो इसलिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, आ, सीधे चेक को हम बैंक लिखते हैं, यानी कि दूसरा अकाउंट क्या हो गया, HDFC bank हो गया, यानी पैसा किसने दिया, बैंक ने दिया। तो यहाँ पर एक अकाउंट रेंट का, दूसरा बैंक का। अब यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि रेंट एक प्रकार का एक्सपेंसेस यानी खर्चा है, इसलिए Debit होगा, और Credit में यहाँ पर आपकी HDFC bank हो जाएगी क्योंकि ये पर्सनल अकाउंट है और ये क्या कर रही है, पैसा दे रही है। रेंट एक नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल अकाउंट का रूल कहता है कि आपको जो एक्सपेंसेज हैं जितने भी वो सारे Debit होंगे। क्लियर है। Ledger किसका बनेगा, रेंट एक्सपेंसेस का बनेगा और Under इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के जाएगा क्योंकि ये भी एक खर्चा है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा। Voucher पेमेंट होगा क्योंकि यहाँ पर हम नगद पेमेंट कर रहे हैं, मतलब चेक दे रहे हैं लेकिन पेमेंट तो नगद ही हुआ ना, हम कैश में पेमेंट करें या फिर बैंक यानी चेक से पेमेंट करें, Voucher हमारा पेमेंट होगा। और हमें अगर नगद पैसा मिलता है यानी कि Debit में कैश है या फिर HDFC bank है तो इसका मतलब पैसा जो है हमें प्राप्त हो रहा है नगद, तो ये रिसिप्ट Voucher पे एंट्री जाती है। क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन हो गया, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। यहाँ पर भी खर्चा हुआ है, mister Verma paid seven hundred in cash toward electricity charge, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी चार्ज यानी जो आपका इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस है, बिजली का बिल दिया है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका Debit हो जाएगा क्योंकि ये भी क्या है खर्चा है सात सौ रुपये से, और Credit आपका कैश हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर हम नगद कैश में भुगतान कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेज इसका Ledger बनेगा और Under इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज के जाएगा, और Voucher पेमेंट ही हो जाएगा, आपको पता है क्योंकि यहाँ पर भी हम भुगतान कर रहे हैं। फिर अगला question number twelve, mister Verma issue a cheque. Mister Verma ने एक चेक इशू किया, यानी हमने एक चेक इशू किया है, कितने का, पैंतालीस सौ रुपये से, किसके लिए, सुकून ऑफसेट के लिए। तो आपको याद होगा अभी सुकून ऑफसेट से हमने स्टेशनरी उधार खरीदी थी, तो अब यहाँ पर हम जो है पेमेंट कर रहे हैं उनको, तो यहाँ पर पेमेंट करेंगे तो सुकून ऑफसेट पाने वाले होंगे इस टाइम, तो इसलिए ये Debit हो जाएंगे, सुकून ऑफसेट Debit होंगे क्योंकि ये पाने वाले हैं। पहले जब इन्होंने उधार दिया था तब वो वहाँ पर Credit थे, लेकिन अभी यहाँ पर Debit होंगे, और Credit में HDFC bank होगी क्योंकि यहाँ पर हमने चेक इशू किया है, चेक द्वारा बैंक से पेमेंट कर रहे हैं। क्लियर है। Voucher पेमेंट होगा क्योंकि भुगतान हो रहा है। Ledger किसी का नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा ये हमें बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर बता देते हैं Ledger इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि सुकून ऑफसेट का Ledger पहले ही बन चुका है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं क्योंकि ये नया क्वेश्चन है, इसको हमने बहुत ज़्यादा अभी तक डिटेल में नहीं बताया, लेकिन यहाँ पर देख लेते हैं। तो mister Verma withdraw four thousand from HDFC bank for personal use. ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को।
मिस्टर वर्मा यानी कि हम, हमने क्या किया है, विड्रॉ किया है चार हज़ार रुपये from H D F C bank से, यानी चार हज़ार रुपये हमने H D F C bank से विड्रॉ किए, ठीक है। तो यहाँ पर हम आगे देखेंगे तो लिखा है for personal use, personal use यानी कि निजी खर्च के लिए विड्रॉ किए, निजी खर्च, ठीक है। ध्यान रखना इस बात का, हम ये इसको बार बार इसलिए हाईलाइट कर रहे हैं क्योंकि tally ERP 9 की जो सीरीज़ थी उसमें कई लोग इसको लेकर के लास्ट तक कंफ्यूज रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको जो है अच्छे से समझ लें ध्यान से। अगर क्वेश्चन सिर्फ इतना होता, ठीक है, हम इसको जो है थोड़ी देर के लिए काट देते हैं, हटा देते हैं, नहीं है यहाँ पे, ठीक है। Mister Verma withdraw four thousand from H D F C bank, यानी चार हज़ार रुपये इन्होंने H D F C bank से निकाले हैं। तो अगर ऐसा क्वेश्चन होता तो इसका मतलब यह है कि अगर बैंक से पैसा निकाला है तो जाहिर सी बात है कि वो कैश यानी कि हमारे बिजनेस में ही आया होगा। तो इसकी एंट्री क्या होगी आपको पता है, Debit में कैश हो जाएगा, क्लियर है, और Credit में यहाँ पर क्या हो जाएगा, H D F C bank, क्योंकि ये यहाँ पर पैसा देगी। अगर हम बैंक से पैसा निकालेंगे तो बैंक से पैसा देगी, और Debit में कैश होगा क्योंकि बिजनेस में कैश आएगा, क्लियर है। Ledger किसी के नहीं बनेंगे, लेकिन यहाँ पर Voucher आपका क्या होगा, कंट्रा हो जाएगा। Voucher क्या होगा, कंट्रा। लेकिन ये एंट्री कब होगी, ये एंट्री तब होगी जब सिर्फ इतना ही क्वेश्चन हो कि मिस्टर वर्मा ने चार हज़ार रुपये बैंक से विड्रॉ किए हैं यानी निकाले हैं, तब एंट्री इस तरह से होगी, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। अगर यहाँ पर अब इसको हम यहाँ पर निकालें, यानी कि अब यहाँ पर बता रहे हैं कि फॉर पर्सनल यूज यानी कि निजी खर्च के लिए निकाला है, तो अगर मिस्टर वर्मा ने निजी खर्च के लिए पैसा निकाला है तो यहाँ पर Voucher कंट्रा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अब पैसा जो है वो बिजनेस में नहीं आ रहा है। मिस्टर वर्मा खुद चार हज़ार रुपये बैंक से निकाल के अपनी जेब में रख रहे हैं और अब पर्सनल यूज के लिए खर्च करेंगे, तो वो पैसा बिजनेस में आया ही नहीं, ठीक है। तो जब बिजनेस में आया नहीं तो फिर उसकी एंट्री पेमेंट Voucher पर होगी। क्यों होगी? क्योंकि वो बिजनेस ने क्या कर दिया, भुगतान कर दिया। किसको? बिजनेस के ऑनर को। कितना? चार हज़ार रुपये। क्लियर है, कंफ्यूज नहीं होना। अगर मिस्टर वर्मा चार हज़ार रुपये बैंक से ना निकाल करके बल्कि कैश से लेते तो बिजनेस से कैश से चार हज़ार रुपये निकाल लेते, अगर पर्सनल यूज के लिए निकालते तो बस यहाँ पर Credit में बैंक की जगह पर कैश हो जाता। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना, घुमा फिरा के यहाँ पर हम इसीलिए बता रहे हैं ताकि जो चीज़ें हैं वो आपको अच्छे से समझ आए, रटनी ना पड़े, ठीक है। तो क्वेश्चन अगर सिर्फ इतना होता कि बैंक से पैसा निकाला तो एंट्री होती है हमारी कुछ इस तरीके से जो हम कर चुके हैं, और अगर फॉर पर्सनल यूज लगा है मतलब बिजनेस पेमेंट करेगा, Voucher पेमेंट हो जाएगा। Voucher क्लियर हो गया, पेमेंट क्यों होगा? क्योंकि बिजनेस पेमेंट कर रहा है, बैंक से पैसा निकाल करके मिस्टर वर्मा अपने पास ही पैसा रख ले रहे हैं और निजी खर्च में इस्तेमाल करेंगे, वो बिजनेस में पैसा नहीं खर्च करने वाले चार हज़ार, ठीक है। तो इसलिए Debit क्या होगा, Debit विड्रॉल होगा। विड्रॉल क्यों होगा? क्योंकि हमने बताया था कि जब बिजनेस का ऑनर यानी कि जो मिस्टर वर्मा है तो ये जब भी बिजनेस में पूंजी लगाएंगे तो उनका Ledger उन्हीं के नाम से बना के Under कैपिटल अकाउंट कर देंगे, और जब ये बिजनेस से पैसा निकालेंगे जरूरत पड़ने पर, जाहिर सी बात है कि हर बिजनेस का ऑनर जरूरत पड़ने पर निजी खर्च के लिए वो पैसा निकालता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर वो पैसा निकालेंगे तो उसको हम जो है, कई लोग विड्रॉल भी लिखते हैं जो कि हमने लिखा है, और कई लोग इसको ड्राइंग अकाउंट भी लिखते हैं, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर हम विड्रॉल लिखेंगे, आप इसको जो है ड्राइंग्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो विड्रॉल लिखें या ड्राइंग लिखें, लेकिन Under दोनों ही कैपिटल अकाउंट के जाएंगे। Under किसके जाएगा? देखिए जब Ledger बनेगा विड्रॉल का तो Under किसके जाएगा, कैपिटल अकाउंट के। कैपिटल अकाउंट क्यों? क्योंकि ये बिजनेस के ऑनर का अकाउंट है, ठीक है। जब बिजनेस में पैसा मिस्टर वर्मा लगाते हैं तो वो किस नाम से लगाते हैं? मिस्टर वर्मा नाम से अकाउंट हमने बना रखा है। और जब वो बिजनेस से पैसा निकालेंगे तो उस अकाउंट को हम अगर विड्रॉल नाम से बनाएंगे तो विड्रॉल अंडर कैपिटल अकाउंट, या फिर ड्राइंग बनाएंगे तो ड्राइंग भी अंडर कैपिटल अकाउंट के ही जाएगा, ठीक है। मिस्टर वर्मा यानी बिजनेस का ऑनर का जो भी ट्रांजेक्शन होता है उसका पर्सनल, वो हमेशा कैपिटल अकाउंट में ही रहता है। तो यहाँ पर डेबिट विड्रॉल्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि विड्रॉल्स एक पर्सनल अकाउंट है और ये क्या है, पाने वाला है। अब विड्रॉल्स वैसे तो कोई व्यक्ति या संस्था नहीं है, लेकिन विड्रॉल्स डायरेक्टली ये रिलेट करता है बिजनेस के ऑनर से, और बिजनेस का ऑनर एक पर्सनल अकाउंट है तो वो पाने वाला है। तो डेबिट क्या हो जाएगा, विड्रॉल्स हो जाएगा। और क्रेडिट में HDFC बैंक, क्योंकि पैसा बैंक देगी, और यहाँ पर ledger withdrawals under capital account के जाएगा, वाउचर पेमेंट होगा। तो यहाँ पर ये एंट्री क्लियर हो गई होगी। अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम अगले वीडियो में आपको एक बार फिर से जब इसकी, इसका नंबर आएगा तो explain कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इस एक्सरसाइज को जो है हमने इसमें 13 क्वेश्चन थे, ये पूरे कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर क्वेश्चन को कंप्लीट करने के बाद जिसमें हमने डेबिट के लेजर अंडर वाउचर सारी चीज़ें निकालना आपको समझाया है, और यहाँ पर जो रूल्स थे उससे रिलेटेड वो तो हम पिछली वीडियो में कवर कर चुके हैं। अब यहाँ पर उसके बाद अगला नंबर जो है उसमें हम पढ़ेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या होती हैं। यानी कि हमने ये एंट्री जो है क्वेश्चन है इनकी एंट्री तो हमने कर दी, हालांकि इनकी एंट्री अभी हमने टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में नहीं की है। तो जैसा कि हमने बताया कि हम जस्ट इसके अगले वीडियो में, यानी कि लेक्चर नंबर ये अगर 9 है तो लेक्चर नंबर 10 में हम इनको जो है tally software, tally prime software में प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। और प्रैक्टिकली जब इनको एंट्री हम कर देंगे तो टैली तो रिपोर्ट ऑटोमेटिक जनरेट कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर अब वो रिपोर्ट्स क्या होती हैं, अलग अलग टाइप की रिपोर्ट्स क्या होती है, उनको यहाँ पर हम पढ़ेंगे लेक्चर नंबर 11 से, क्योंकि लेक्चर नंबर 10 में जो एक्सरसाइज 2 है इसका प्रैक्टिकल देखने वाले हैं। फिर उसके बाद हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स यानी रिपोर्ट्स कैसे जनरेट करते हैं, कैसे बनाते हैं, ये सारी चीज़ें देखेंगे। और टैली प्राइम सॉफ्टवेयर में रिपोर्ट्स कैसे देखते हैं वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.